Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं GEOMORPHOLOGY का चैप्टर earth's movement का part number fourth. Part third तक हम पढ़ चुके हैं, उसमें हमने फॉल्ट्स को कंप्लीट करा था, बट types of fault रह गया था, तो इस वीडियो में हम उसी को कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड उससे पहले अगर आपको notes चाहिए तो वो आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और इससे पहले जो भी हमने पढ़ाई करी है GEOMORPHOLOGY में, अगर आपको वो पढ़ना हो तो उसके लिए भी लिंक गिवन है प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ठीक है, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर लेना। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। फॉल्ट्स का जो टाइप्स है उसे पढ़ने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। A few term regarding an ideal fault should be understood. हमें क्या करना है, कुछ टर्म्स हैं जो कि आइडियल फॉल्ट को बनाने के लिए ज़रूरी होती है, उन्हें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? Before going into the details of the mode of formation of various types of faults. हम जाएंगे अभी कहाँ, जो फॉर्मेशन हो रहा है वेरियस types of Faults का, वो कैसे हो रहा है, वो क्यों हो रहा है, अलग-अलग तरह के फॉल्ट्स कैसे क्रिएट हो रहे हैं, उनका कोई ना कोई रीज़न होगा, या तो फोर्स की वजह से, जो भी हमारे कॉम्प्रेशनल टेंशनल फोर्स जो भी लगते हैं उनकी वजह से, या फिर जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होता है उनकी वजह से। ठीक है, तो इनका कुछ ना कुछ योगदान तो रहा ही होगा types of Faults में। तो सबसे पहले हम उनको समझेंगे एंड then हम कहाँ घुसेंगे, formation of various types of faults में। ठीक है, तो उन टर्म को पहले समझ लेते हैं। पहला देखो हमारा फॉल्ट प्लेन। फॉल्ट प्लेन क्या है? Is that plane along which the rock blocks are displaced by tensional and compressional force acting vertically and horizontally to form a fault. ये फॉल्ट प्लेन क्या होता है? एक ऐसा प्लेन होता है जहाँ पे जो रॉक ब्लॉक्स हैं हमारे वो डिस्प्लेस्ड होते हैं। ठीक है, जो भी हमारे रॉक्स होते हैं वो डिस्प्लेस्ड होते हैं, या तो कॉम्प्रेशनल फोर्स की वजह से या तो टेंशनल फोर्स की वजह से। ठीक है, और ये कॉम्प्रेशनल टेंशनल फोर्स कैसे लग सकता है, या तो वर्टिकली लग सकता है या तो हॉरिजॉन्टली लग सकता है। ठीक है, फॉल्ट बनाने के लिए। तो यहाँ तक सबका क्लियर हो गया। अभी देखो, आप जो भी सोच रहे होगे टेंशनल फोर्स और कॉम्प्रेशनल फोर्स क्या होता है, तो देखो ये मैंने क्लियर करा दिया है पहले की जो भी वीडियोज़ हैं इस चैप्टर की, उसमें हमारा फोर्स कंप्लीट हो चुका है। तो आप एक बार जा करके पढ़ लेना, उसके बाद आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आने लगेंगी। ओके, तो देखो फॉल्ट प्लेन क्या होता है ये तो समझ में आ गया। अब है a fault plane may be vertical, inclined, horizontal, curved और ऑफ एनी अदर फॉर्म। ये जो हमारा फॉल्ट प्लेन है, क्योंकि कंप्रेशनल फोर्सेस और टेंशनल फोर्सेस दोनों लग रहे हैं और हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों मोमेंट हो रहा है, तो इसकी वजह से हमारा जो फॉल्ट प्लेन बनेगा वो वर्टिकल भी हो सकता है, इंक्लाइंड हो सकता है, हॉरिजॉन्टल हो सकता है, कर्व्ड हो सकता है और किसी भी फॉर्म में हो सकता है। ठीक है, आगे हमारे पास है फॉल्ट डीप। तो डीप तो हमने पढ़ रखा है भाई, आपको याद होगा डीप क्या होता है। तो अब फॉल्ट डीप एक बार फिर से देख लेते हैं। Is the angle between the fault plane and horizontal plane. आपने पढ़ा था ना, फॉल्ट प्लेन जो हमारा इंक्लाइंड होता है उसके बीच में और जो हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है उसके बीच का क्या होता है, ये एंगल होता है हमारा फॉल्ट डीप। अपथ्रोन साइड क्या होगा, अपथ्रोन से ही लग रहा है कि ये कुछ ना कुछ ऊपरी सतह होगा।
Represents the upper most block of a fault. जो भी हमारे फॉल्ट्स क्रिएट होते हैं उसका जो अपर मोस्ट पार्ट होता है, ठीक है, ऐसे देखो फॉल्ट क्रिएट हो गया तो जो अपर मोस्ट पार्ट होगा उसको हम क्या कहेंगे, upthrown side. Down thrown side, वही जो डाउन में होगा, जो नीचे होगा उसको हम क्या कहेंगे, ये जो नीचे होगा उसको हम क्या कहेंगे, down thrown side. Represents the lower most block of a fault. Okay, clear हो गया सबका। हैंगिंग वॉल क्या होता है, is the upper wall of the fault. जो वॉल होता है, जो दीवार होती है फॉल्ट की, उसको हम क्या कहते हैं, हैंगिंग वॉल कहते हैं। आगे हमारे पास है फुट वॉल। फुट वॉल क्या होता है, represents the lower wall of a fault. अब देखो जो हैंगिंग वॉल है वो अपर वॉल को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो फुट वॉल है वो लोअर वॉल को, ठीक है। जो ऊपर का जो दीवार होगा उसको हम हैंगिंग वॉल कहेंगे और जो नीचे वाला दीवार होगा वो किसको हम कहेंगे, उसको फुट वॉल कहेंगे उसको, ठीक है। फॉल्ट स्कार्प क्या होता है, is the steep wall like slope caused by faulting of the crustal rock. ये क्या होता है, स्टीप वॉल लाइक होता है, स्लोप लाइक होता है, ठीक है। कैसे बनता है ये, जो क्रस्टल रॉक की जो फॉल्टिंग होती है उससे बनता है। देखो फॉल्ट स्क्रैप ये सब जो भी हमने अभी पढ़ा है इन सबको हम डायग्राम से एक बार समझ लेते हैं, क्योंकि भाई इसमें डायग्राम का होना तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि geography हमारा ये सब। नोट कर लो एक चीज़ स्कार्प में, scarps are not always form due to faulting alone. हम क्योंकि फॉल्ट के बारे में पढ़ रहे हैं तो ये चीज़ अभी ध्यान में रखो कि जो स्कार्प्स है वो सिर्फ फॉल्टिंग से ही नहीं बनता है, इसके अलावा किस चीज़ से बनता है, these are also form due to erosion. Erosion जब होता है तो उसकी वजह से भी हमारे स्कार्प्स बनते हैं। But whenever these are formed by faulting these are called fault scarps. लेकिन जब ये फॉल्टिंग की वजह से बनते हैं, इरोजन की वजह से बनते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, लेकिन फॉल्टिंग पढ़ रहे हैं तो फॉल्टिंग की वजह से जब ये बनते हैं स्कार्प्स तो इन्हें क्या कहते हैं, फॉल्ट स्कार्प्स, ठीक है। नोट ये हमारा क्लियर हो गया सबका। अब देखो आ गया हमारा डायग्राम। ये रहा हमारा अपथ्रोन ब्लॉक जिसके बारे में हमने पढ़ा था। ये है स्ट्राइक और डीप, ये तो हमने पढ़ रखा है भाई पहले ही। और ये जो डीप का जो एंगल बन रहा है वो दिख रहा है आपको 60 डिग्री। ये हैंगिंग वॉल है हमारा। और ये क्या है, डाउन थ्रोन ब्लॉक। ये अप थ्रोन, ये डाउन, ऊपर का है ये और नीचे का है ये। ये हो गया हमारा फॉल्ट स्कार्प, ठीक है। ये जो बन रहा है ये, ये क्या हमारा फॉल्ट स्कार्प, ठीक है। हो गया सबका क्लियर। ये डायग्राम है हमारा, इससे तो सबसे अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक बार फिर से देख लेना आप। अब चलो हम आते हैं types of Faults में। जो टर्म्स ज़रूरी हैं हमारे लिए वो तो हमने पढ़ लिया, फॉल्ट्स बनाने के लिए जो भी टर्म्स थे हमारे वो ज़रूरी थे और उनके बारे में हमने पढ़ लिया। अब types of Faults में आराम से हम आ सकते हैं। The different types of faulting of the crustal rocks are determined by the direction of motion along the fracture plane. जो फ्रैक्चर प्लेन है हमारा उसके, उसमें कौन से मोशन हो रहे हैं, ठीक है, जो मोशन हो रहा है उसका डायरेक्शन क्या है उस पर क्या डिपेंड करता है हमारा, different types of fault different depend करता है। अब देखो कैसे डिपेंड करेगा डायरेक्शन पे, ठीक है। Generally the relative movement और displacement of the rock blocks और slip of the rock blocks occur approximately in two direction. तो जो हमारे रिलेटिव मूवमेंट्स और डिस्प्लेसमेंट होते हैं रॉक ब्लॉक्स के, ठीक है, वो टू डायरेक्शन में होते हैं। पहला तो है डायरेक्शन ऑफ डीप और दूसरा क्या है, डायरेक्शन ऑफ फॉल्ट प्लेन, ठीक है, direction of strike of fault plane. तो देखो यहाँ पे दिख रहा है जो डीप है वो वर्टिकली हो रहा है और ये क्या हो रहा है, हॉरिजॉन्टली हो रही है, ठीक है। ये दोनों मोमेंट समझ में आ रहा है। तो ये दोनों पे ही डिपेंड करता है हमारा क्या, फॉल्ट का टाइप्स। या तो फॉल्ट का जो टाइप्स होगा वो ऐसे में, मतलब इस मोमेंट से हो रहा होगा चेंज, या फिर इस मोमेंट से हो रहा होगा चेंज। तो अब देखो कैसे पढ़ेंगे हम इसको। Thus on the basis of direction of slip और displacement of faults are divided into. तो डीप डायरेक्शन हो रहा था डीप में और स्ट्राइक में, ठीक है। तो इन दोनों के बेसिस पे जो डिवाइडेड हुआ है हमारा, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ फॉल्ट्स हमारा बोल सकते हैं डीप स्लिप फॉल्ट्स, और दूसरा क्या बोल सकते हैं, स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट्स। अब इसमें जो हमारे फॉल्ट्स आते हैं वो सारे इसी में आ जाते हैं। डीप स्लिप फॉल्ट में हमारा नॉर्मल फॉल्ट और रिवर्स फॉल्ट आता है, ठीक है, और स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट में क्या आता है, राइट लैटरल और लेफ्ट लैटरल। और यही हमारे फोर types of Faults हैं, ठीक है, इनके बारे में ही पढ़ना है। तो देखो भाई नॉर्मल फॉल्ट क्या होगा हमारा, जस्ट अपोजिट है। अगर आपने इसको पढ़ लिया तो जस्ट इसको उल्टा ये होगा, और इसने पढ़ लिया आपको, मतलब इसने आपको नहीं पढ़ा, आपने इसको पढ़ लिया तो जस्ट इसका अपोजिट क्या होगा, ये लेफ्ट लैटरल होगा, ठीक है। स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट्स को और क्या कहते हैं, जो हमारा ये सेकंड वाला था उसको हम और क्या कहते हैं, फ्रेंच फॉल्ट्स, टीयर फॉल्ट्स और ट्रांसकरेंट फॉल्ट्स, ठीक है। तो आपको आ सकता है लिखने के लिए स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट की जगह पे फ्रेंच फॉल्ट क्या होता है, टीयर फॉल्ट्स। तो जो हमारा स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट होता है उसी को हम क्या कहते हैं, फ्रेंच फॉल्ट कहते हैं, ठीक है। आगे हमारे पास है नॉर्मल फॉल्ट्स। नॉर्मल फॉल्ट्स क्या होता है भाई, कैसे फॉर्म्ड होता है, form due to displacement of both rocks blocks in opposite direction. जो भी रॉक्स होते हैं हमारे, वो उनका मूवमेंट किधर होता है, डिस्प्लेसमेंट कैसे होता है, अपोजिट डायरेक्शन में होता है, तब हमारे बनते हैं normal faults. Usually between 45 and vertical, ठीक है, वर्टिकल 0 डिग्री होगा और ये जो 45 डिग्री और 0 डिग्री के बीच में वर्टिकली ये बनता है, ठीक है। देखो वर्टिकली इधर बन रहा है, वर्टिकली ही है ना, ये डीप वाले पे डिपेंड कर रहा है, स्ट्राइक पे नहीं कर रहा है ना, डिपेंड कर रहा है किस पे, डीप स्लिप फॉल्ट्स पे डिपेंड कर रहा है, और 40 डिग्री और वर्टिकल 0 डिग्री के बीच में ये बनता है। Steep scarp resulting from normal faults is called fault scarp और फॉल्ट लाइन स्कार्प। जो इससे बनता है, ठीक है, यहाँ पे देखो ये बन रहा है हमारा, इतना स्कार्प बन रहा है, तो हम इसको क्या कहते हैं, फॉल्ट स्कार्प या फिर फॉल्ट लाइन कहेंगे, क्योंकि ये नॉर्मल वाले से बन रहा है, नॉर्मल फॉल्ट से बन रहा है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, फॉल्ट स्कार्प और fault line. It becomes very difficult to find out the exact height of the fault scarps in the field because the height is remarkably reduced to continue denudation. देखो इसमें क्या होता है कि जो हमारा पिछले हमने स्कार्प को पढ़ा था तो वो काफ़ी बड़ा बड़ा था, अपथ्रॉन ब्लॉक्स था, तो उसमें स्कार्प हमें पता चल रहा था। लेकिन नॉर्मली जो नॉर्मल फॉल्स में स्कार्प बनते हैं वो क्या होते हैं, कंटिन्यू डेन्यूडेशन की वजह से ख़त्म हो जाते हैं, रिड्यूस होते रहते हैं, ठीक है। तो फाइंड आउट करना मुश्किल होता है, डिफिकल्ट होता है हमारे फॉल्ट स्कार्प्स को नॉर्मल फॉल्ट्स में। समझ में आ गया सबको? एक बार आप देख लो डायग्राम, क्या हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, तो हमारा क्या बन रहा है, बन रहा है हमारा normal fault. Okay, बहुत सिंपल लैंग्वेज में है, आपको समझ में आ जानी चाहिए एक बार में। अब देखो रिवर्स फॉल्ट्स हम पढ़ेंगे। रिवर्स फॉल्ट्स फॉल्ट जस्ट उसके क्या होगा, अपोजिट होगा। Are form due to the movement of both fractured rocks blocks towards each other. वो क्या हो रहा था, अपोजिट डायरेक्शन में था, और रिवर्स फॉल्ट क्या होगा, एक दूसरे की डायरेक्शन में ही होगा, ईच अदर, ठीक है, एक दूसरे की तरफ ये बढ़ता है, इनका मोमेंट एक दूसरे की तरफ होता है। Usually inclined at an angle between 40 degree and the horizontal 0 degree. अब इनका मोमेंट कैसे हो रहा है, हॉरिजॉन्टली हो रहा है, ठीक है। उसमें क्या था हमारा, उसमें था वर्टिकली, ठीक है, वो था 45 डिग्री एंड वर्टिकली 0 डिग्री के बीच में, और ये हमारा रिवर्स फॉल्ट क्या है, 40 डिग्री एंड हॉरिजॉन्टली 0 डिग्री के बीच में इसका एंगल बनता है, इंक्लाइंड होता है ये, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया सबका। आगे हमारे पास the vertical stress is minimum while the horizontal stress is stress is maximum, ठीक है। तो जो वर्टिकल स्ट्रेस होता है, जो वर्टिकल ये होता है, ठीक है, ये हमारा वर्टिकली हो गया, ये हॉरिजॉन्टली हो गया। तो जब ये हॉरिजॉन्टल वाला फोर्स ज़्यादा लगता है, मोमेंट ज़्यादा होता है, तो जो वर्टिकली होता है वो क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक है। The rock beds on the upper side are displaced up the fault plane relative to the rock rock beds below, ठीक है। तो जो रॉक बेड्स होते हैं अपर साइड के, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो displaced up and fault plane relative to the rock beds. जो हमारे अपर पार्ट्स होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो डिस्प्लेस्ड होते हैं जो छोटे वाले जो हमारे रॉक बेड्स होते हैं बिलो उसके ऊपर से, ठीक है। अब हमारे पास आगे क्या है, reverse faulting results in the shortening of the faulted area while normal fault cause extension of the faulted area. अब देखो भाई, हम फॉल्टेड एरिया के बारे में पढ़ रहे हैं, फॉल्ट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो जब रिवर्स फॉल्टिंग होता है तो उसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा जगह होता है, जो हमारा फॉल्ट प्लेन होता है, वो क्या होता है, शॉर्ट होता है, वो कम होता है। और जब नॉर्मल फॉल्ट अकल करता है तब क्या होता है, एक्सटेंशन होता है उसी एरिया क्या वो करता है, बढ़ता है। और जब हमारा रिवर्स होता है तब क्या होता है, वो घटता है, ठीक है। समझ में आ गया सबको। इसको हम थ्रस्ट फॉल्ट्स भी कहते हैं, कंप्रेसिव फॉल्ट भी कहते हैं और ओवर थ्रस्ट फॉल्ट भी कहते हैं। अब कंप्रेशनल फॉल्ट इसको क्यों कहते हैं, form due to compressive force resulting from horizontal movement. क्योंकि यहाँ पे क्या लग रहा है, कंप्रेसिव फोर्स लगता है हॉरिजॉन्टल मूवमेंट की वजह से, तो क्या होता है, इसको हम कहते हैं कंप्रेशनल फोर्स, ठीक है। जब कंप्रेसिव फोर्स क्या होता है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो one block of fault overrides. जब एक ब्लॉक है क्या करता है, वो दूसरे के ऊपर चढ़ जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ओवर थ्रस्ट फॉल्ट, ठीक है। बहुत ज़्यादा कंप्रेसिव फोर्स यहाँ पे लग जाता है। देखो रिवर्स फॉल्ट कैसे बन रहा है, एक दूसरे पे ये क्या हो गया, चढ़ गया, मतलब कि एक दूसरे की तरफ ये लगा रहा है, टूवर्ड्स ईच अदर फोर्स लग रहा है यहाँ पे हॉरिजॉन्टली, ठीक है। भाई रिवर्स फॉल्ट तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब देखो आगे हम क्या पढ़ेंगे, आगे हम पढ़ेंगे लैटरल फॉल्ट, ठीक है। लैटरल और strike slip faults are formed when the rock blocks are displaced horizontally along the fault plane due to horizontal movement. अब यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, जो हमारे रॉक ब्लॉक्स हैं वो डिस्प्लेस्ड हो रहे हैं क्या, horizontally along the fault plane due to horizontal movement. अब यहाँ पे देखो फॉल्ट प्लेन के ऊपर, फॉल्ट सॉरी फॉल्ट प्लेन पे ये क्या हो रहा है, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो रहा है और जो हमारे रॉक्स हैं, रॉक ब्लॉक्स हैं, वो हॉरिजॉन्टली डिस्प्लेस्ड हो रहे हैं, तब हमारा ये लैटरल और स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट बन रहा है। अब इसमें दो होता है, एक होता है लेफ्ट लैटरल और दूसरा क्या होता है राइट लैटरल। इसको हम सेनिस्ट्रल भी बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं, डेक्स्ट्रल फॉल्ट्स, ठीक है। अब भाई लेफ्ट लैटरल कब बनता है, when the displacement of the rock blocks occurs to the left on the far side of the fault, ठीक है। एक देखो हमारा पूरा का पूरा ये ब्लॉक है, ठीक है, आधा इसमें से टूट करके ये क्या हो जाएगा, एक इधर जाने लगेगा, बस एक जैसे रहेगा वैसे ही रहेगा, ठीक है, बस एक क्या होगा, या तो इधर जाएगा या तो इधर जाएगा, ठीक है। जब इधर जाएगा तो उसको हम क्या कहेंगे, लेफ्ट लैटरल, और जब इधर आएगा तो उसको हम क्या कहेंगे, राइट लैटरल। समझ में आ गया सबको। अब देखो हमारे पास है राइट लैटरल, ठीक है, और dextral faults when the displacement of rock blocks. देखो यहाँ पे अगर गड़बड़ हुई होगी राइट लैटरल और लेफ्ट लैटरल समझाने में, तो आगे यहाँ पे हमारा बनाया हुआ है, आप देख सक देख लेना उसको, समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई क्या है, right lateral, when the displacement of rock blocks takes place to the right on the far side of the fault. अब यहाँ पे क्या होता है, जो डिस्प्लेसमेंट है रॉक ब्लॉक्स का वो राइट साइड की तरफ होता है, फॉल्ट के राइट साइड की तरफ, तो उसको हम क्या कहेंगे, राइट लैटरल, ठीक है। There are no scarps in such faults, if they occur at all they are very low in height. यहाँ पे कोई भी स्कार्प्स नहीं बनता है क्योंकि ये हॉरिजॉन्टली मूवमेंट हो रहा है, वर्टिकली तो हो नहीं रहा है, ठीक है, तो स्कार्प्स बनने का कोई वो नहीं है क्योंकि इनकी हाइट क्या होती है, बहुत कम होती है, मतलब वर्टिकली मूवमेंट नहीं होता है तो हाइट तो कम ही बनेगी ना, बहुत कम, तो स्कार्प्स तो बनेंगे नहीं। अब देखो ये हो गया हमारा राइट लैटरल और ये क्या हो गया हमारा लेफ्ट लैटरल, ठीक है, समझ में आ गया सबको। अब हम आगे बढ़ेंगे। अब देखो ये है स्टेप फॉल्ट्स और ये हमारा लास्ट करेगा types of faults. When a series of fault occur in any area in such a way that slopes of all the faults plane are in the same direction, the resultant faults are called as step faults. ये कब होता है, जब एक सीरीज ऑफ फॉल्ट्स, बहुत सारे फॉल्ट्स बनते हैं, ठीक है, एक ही डायरेक्शन में एक ही जगह पे बनेंगे, ठीक है, और वो क्या होंगे, एक स्लोप्स की तरह भी दिखेंगे फॉल्ट प्लेन्स पे, तो उसे हम क्या कहेंगे, स्टेप फॉल्ट्स कहेंगे, स्टेप फॉल्ट्स, स्टेप फॉल्ट्स। आप इसका मतलब ये भी समझ सकते हो, एक एक कदम, जैसे सीढ़ियाँ होती है ना, बिल्कुल सीढ़ियों की तरह ये दिखेंगे आपको स्टेप फॉल्ट्स। आगे क्या है, the downward displacement of all the downthrown blocks must occur in the same direction. जो हमारे डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट जो होगा हमारा डाउनथ्रोन ब्लॉक्स का, वो एक ही डायरेक्शन में होगा। अब देखो कैसे होगा, देखो यहाँ पे ये हमारा पूरा का पूरा ब्लॉक था, ठीक है, अब इसमें क्या हो रहा है, स्टेप फॉल्स हो रहा है, एक सीढ़ी, दूसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी, समझ में आ गया आपको कैसे हो रहा है, ये एक ही डायरेक्शन में आते जा रहा है, इंक्लाइंड है ये, और क्या हो रहा है, एक सीरीज ऑफ फॉल्ट्स यहाँ पे बन रहे हैं, अकर कर रहे हैं। एक हो गया यहाँ पे फॉल्ट बना, दूसरा बना, तीसरा बना, चौथा बना, एक सीढ़ियों की तरह बन रहे हैं, एक ही डायरेक्शन में बन रहे हैं और एक ही फॉल्ट प्लेन पे बन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबको समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया देखने के बाद इसको।
तो गाइज ये चैप्टर तो हमारा, सॉरी चैप्टर नहीं खत्म हुआ हमारा, ये टॉपिक हमारा जो टाइप्स ऑफ फॉल्ट्स है वो क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो please don't forget to like, comment, share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. और इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप याद रखिएगा, वहाँ से आपको notes मिल जाएंगे। और वहाँ पर जाने के बाद भी अगर notes ना मिले तो आप मुझे मैसेज कर देना, ठीक है।